सावनेर रेलवे स्टेशन के फंसिंग के पास एक युवक का शव मिलने से हड़कंप मच गया।
प्राप्त जानकारी के अनुसार हितज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ को रेलवे स्टेशन के फंसिंग के पास अज्ञात युवक का शव पड़ा होने की जानकारी प्राप्त होते ही उक्त जानकारी सावनेर पुलिस तथा Saoner railway station master Meena GRP के पीएसआई सुरेंद्र साड़वे को दी गई, जिसके तहत सावनेर थानेदार रविंद्र मानकर अपने दल बल के साथ घटनास्थल रवाना हुए। घटनास्थल का मुआवना करने पर उक्त शव सामने रेलवे स्टेशन के करीब फंसिंग के करीब तथा रेलवे के पंप हाउस के बीच पड़ा पाया गया, जिससे रेलवे अधिकारी उक्त हद को अपने हद में न आने का व सामने पुलिस की हद होने का बहाना कर पल्ला झाड़ने लगे, जिससे कुछ देर तनाव का वातावरण निर्माण हुआ। अंततः सामने थानेदार रविंद्र मानकर, एएसआई राजेंद्र यादव, हिज्योति के हितेश बंसोड़ व सहयोगियों की मदद से घटनास्थल पंचनामा कर उक्त अज्ञात शव को प्राथमिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र सामने लाकर उचित जांच कर मेडिकल हॉस्पिटल nagpur रवाना किया गया। मृतक युवक की उम्र करीब 35 वर्ष के लगभग, ऊंचाई करीब 5 से 6 फुट, रंग गेहुआ तथा नीले रंग की जीन्स व काले रंग के पूरे आस्तीन गोल गले का टी शर्ट पहने है। उक्त युवक को अगर कोई पहचानता है तो वो तुरंत सामने पुलिस स्टेशन संपर्क कर जानकारी दे, ऐसी विनती थानेदार रविंद्र मानकर ने की है। स्थानिक निवासी तथा प्रत्यक्षदर्शियों ने माने तो सामने रेलवे स्टेशन के करीब की फेंसिंग के बगल तथा पंप हाउस व पुराने रेलवे क्वार्टरों के परिसर में पाए गए उक्त युवक के शव के घटना को देखते ही रेलवे पुलिस अपने हद में नहीं होने का रोना रोने लगी, जिससे कुछ देर असमंजस का वातावरण निर्माण होने लगा, जिस पर कर्तव्यदक्ष थानेदार रविंद्र मानकर ने समय सूचकता का परिचय देकर उक्त शव का पंचनामा कर प्राथमिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र सामने रवाना किया। वहीं उक्त हद किसके अधिकार क्षेत्र आती है, इसकी जांच होनी जरूरी होने की चर्चा के साथ रेलवे पुलिस कम से कम मानवता के नाते तो भी थोड़ा सहयोग कर ही सकती थी। INBCN NEWS के लिए सावनेर से संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।